गुजरात के एहमदाबाद में एक चार मंजला इमारत रविवार राध ढह गई ये इमारत सरकारी आवास योजना की है इमारत के मलबे के नीचे दस लोगों के दबे होने की आशंका है रहतकारी के लिए फायर ब्रिगेट की 60 सदस्यों से भी ज्यादा की टीम मौके पर भेजी गई है और गांधी नगर से नाशनल डिजास्टर रेस्पोंस फोर्स टीम की भी मदद ली जा रही है इमारत 20 साल पुरानी थी इमारत की जरजर हालत और किसी भी समय ढह जाने की आशंका के मद्दे नजर इसे शनिवार को ही खाली करवा दिया गया था पर कुछ लोग रविवार को वापस आ गये थे हाला कि वहां रह रहे है कुछ लोगों का कहना है कि प्रशासन ने उन्हें रविवार की दोपहर यानि घटना से कुछ घंटे पहले ही इस बात की जानकारी दी